अब इसमें हम देखेंगे बैकिंग सोडा और baking powder. बैकिंग सोडा क्या होता है, baking powder क्या होता है, कहाँ पर इसका यूज़ होता है, ये सभी हम लोग यहाँ पर अभी समझेंगे। तो सबसे पहला क्या है, बैकिंग सोडा क्या है। बैकिंग सोडा जिसे सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडा का बाइकार्बोनेट के रूप में भी जाना जाता है, यह एक रासायनिक लेवनिंग एजेंट है जो कि बेक्ड खाने के में इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि किसी भी चीज़ का जो बेक्ड करते हैं ना उसके खाने में इस्तेमाल किया जाता है। बैकिंग सोडा एक क्षारीय यौगिक होता है, याद रखिएगा। अब देखिए बैकिंग सोडा क्या होता है, sodium bicarbonate N A H C O three इसका फॉर्मूला होता है। इसको बेक्ड करने में काम में लाया जाता है और ये एक तरीके का क्या होता है, क्षारीय यौगिक होता है, जिसका अर्थ है कि यह अम्लीय नहीं है। जब बैकिंग सोडा एक एसिड के साथ संयुक्त होता है तो यह कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनाता है, यानी कि बैकिंग सोडा कुछ और नहीं बल्कि सोडियम बाइकार्बोनेट है, जिसका रासायनिक सूत्र क्या है, N A H C O three. Baking soda मूल रूप से एक नमक की तरह है जिसमें सोडियम कैशन होता है, जिसे N A plus H C O three minus में ये टूटता है। इसका फार्मूला ही है N H C O three. तो ये क्या होता है, सोडियम जो होता है प्लस आयन में और ये बाइकार्बोनेट जो होता है वो आ, कार्बोनेट जो होता है ये क्या होता है, नेगेटिव आयंस में टूटता है। बैकिंग सोडा किस कलर का होता है, सफ़ेद कलर का होता है। ये क्रिस्टली सॉलिड है जिसका नमकीन स्वाद होता है। अब देखिए ये क्षार है, क्षार क्या होता है, थोड़ा नमकीन होता है। यह लेवनिंग एजेंट के रूप में बेकिंग में काफ़ी उपयोगी है क्योंकि यह एक ऐसा पदार्थ है जो कि क्या बनाता है, झाग बनाता है, जिससे मिश्रण क्या होती है, नरम हो जाती है और इसे सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी कहा जाता है। देखिए सोडियम हो गया, हाइड्रोजन हो गया, कार्बन कार्बोनेट हो गया, तो इसको सोडियम बाइकार्बोनेट कहो या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट कहो, दोनों का एक ही मतलब होता है। अब देखिए बैकिंग सोडा तो हमने देख लिया, अब हम क्या देखेंगे, baking powder. Baking powder sodium bicarbonate, अन्य बाइकार्बोनेट और एसिड का लवण का मिश्रण होता है। baking powder एक पूर्ण लेवनिंग एजेंट है, जिसका अर्थ है कि इसमें बेस सोडियम बाइकार्बोनेट और एसिड दोनों शामिल हैं। ये बेकिंग एसिड टार्ट्रेट, फॉस्फेट और सोडियम एल्यूमिनियम सल्फेट के अकेले या संयोजन में उपयोग किए जाते हैं। चूँकि baking powder में एसिड ड्राई होती है, इसलिए बैकिंग सोडा तब तक रिएक्ट नहीं करता है जब तक उसमें कोई तरल या लिक्विड ना मिला दिया जाए।
अब हम देखते हैं कि बैकिंग सोडा और baking powder के बीच क्या अंतर है। बैकिंग सोडा तो हमने देखा, baking powder भी देखा, अब इसमें मेजर डिफरेंस क्या है उसको देखते हैं। बैकिंग सोडा और baking powder के बीच प्राथमिक अंतर यह है कि baking powder में पहले से रासायनिक मिश्रण होता है, पहले से रासायनिक मिश्रण होता है, जबकि बैकिंग सोडा को बढ़ती प्रतिक्रिया बनाने के लिए एक अम्लीय घटक की आवश्यकता होती है। दूसरा है, baking powder दिखने में क्या होता है, चिकना और मुलायम मैदे के जैसे होता है, परंतु बैकिंग सोडा क्या होता है, ये थोड़ा सा दरदरा होता है। ठीक है, नेक्स्ट है, बैकिंग सोडा में केवल एक ही घटक सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, वहीं baking powder में baking powder कार्बोनेट और एसिड लवण सहित कई सामग्रियों से मिलकर बना हुआ होता है। ये एक डिफरेंस है। फिर क्या है, बैकिंग सोडा एसिड के साथ तुरंत प्रतिक्रिया करता है और baking powder एसिड के संपर्क में आने पर भी तुरंत प्रतिक्रिया ये नहीं करता। बैकिंग सोडा में लेवलिंग प्रोसेस छोटा होता है और baking powder में दूसरे एसिड की मदद से लेवलिंग प्रोसेस को इसकी क्या करती जाती है, बढ़ा दी जाती है। नेक्स्ट क्या डिफरेंस है, उन व्यंजनों में बैकिंग सोडा का उपयोग करें जिसमें छाछ, नींबू का रस या सिरका जैसे अम्लीय तत्व होते हैं। ऐसे व्यंजनों में baking powder का उपयोग करें जिनमें अम्लीय तत्व न हो, जैसे बिस्किट, कॉर्न ब्रेड या पैनकेक्स। अब समझ में आया कि बैकिंग सोडा का उपयोग कहाँ पर करते हैं, जहाँ पर अम्ल जैसी चीज़ें होती हैं, जैसे कि छाछ हो गई, नींबू हो गई, सिरका हो गई, इन सब में इसका यूज़ करना है। जबकि जो baking powder है इसका उपयोग आप ब्रेड बना लो, बिस्किट बना लो या फिर केक्स जो कि बनाते हैं, केक वगैरह, पेन केक, तो इनके बनाने में आप लोगों को आ, क्या इसका यूज़ करना होता है, baking powder का। तो ये मेजर डिफरेंस है, ये तो यहाँ से आपको बात समझ में आ जाएगी। ऐसे यानी कि ऐसे कह सकते हैं कि बैकिंग सोडा का इस्तेमाल इस्तेमाल जो होता है नॉन भटूरा जैसी चीज़ों को बनाने के लिए किया जाता है। वहीं baking powder का इस्तेमाल केक और बेकरी जिन्हें तला नहीं जाता बल्कि यहाँ पर बेक किया जाता है, इसमें होता है। ठीक है, तो तला वाला चीज़ जो होती है ना, उसमें भी आप लोग बैकिंग सोडा का यूज़ कर सकते हैं। और जिसको बेक किया जाता है, जैसे ब्रेड को तो पकाया नहीं जाता, बेक करते हैं, तो इन सब चीज़ों में baking powder का उपयोग होता है। ये दोनों मेजर चीज़ों से आपको एकदम क्लियर हो गया होगा। अब देखिए बैकिंग सोडा कैसे काम करता है? तो अब एक बाइकार्बोनेट, ये बाइकार्बोनेट का आयन है जो कि सोडियम परमाणु से संबंधित होता है, क्योंकि ये सोडियम से जुड़ा हुआ होता है। जब पानी मिलाया जाता है तो ये बाइकार्बोनेट घुल जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न करने के लिए एसिड के साथ प्रतिक्रिया करने में सक्षम होता है। ये नमी और खट्टे पदार्थों से रिएक्ट करता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालता है। इस कारण से खाने में बबल्स इकट्ठे हो जाते हैं और खाना सॉफ्ट और स्पंजी हो जाता है। इसलिए बैकिंग सोडा को रिएक्ट करने के लिए दही, छाछ जैसे खट्टे पदार्थों की ज़रूरत होती है। अब baking powder कैसे काम करता है? baking powder baking soda और एसिड से बनता है। इसका बेस बैकिंग सोडा की तुलना में ज़्यादा एसिडिक होता है, इसलिए खाने में मिलाने से ये खुद काम करना शुरू कर देता है। नमी के संपर्क में आने पर ये खुद रिएक्ट करना शुरू कर देते हैं और जब इसे ओवन में रखते हैं तो गर्मी के कारण इसमें पहले से बने जो बबल होते हैं वो बड़े हो जाते हैं, जिसके कारण खाना या रेसिपी और ज़्यादा ही स्पंजी हो जाता है। और स्पंजी बनाने के लिए ही इसको यूज़ करते हैं। तो ये क्या करता है, इस तरीके से खाने लोग को स्पंजी बनाता है।